हाय एवरीवन, इस वीडियो में JHARKHAND GK का एक प्रैक्टिस सेट करते हैं। ये प्रैक्टिस सेट संख्या 11 है, जो JPSC और JSSC के एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो में JHARKHAND GK से 30 महत्वपूर्ण सवाल कवर किए जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं JHARKHAND GK practice set. तो पहला सवाल क्या है, उत्तर से दक्षिण झारखंड की लंबाई कितनी है? तो झारखंड में उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी 380 किलोमीटर। तो झारखंड में उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? 380 किलोमीटर। अगर पूछा जाए पूरब से पश्चिम की लंबाई कितनी है, अगर पूरब से पश्चिम की बात की जाए तो चार सौ तिरसठ किलोमीटर। अगर पूछा जाए झारखंड का आकार कैसा है, झारखंड का आकार चतुर्भुजाकार है। और झारखंड का क्षेत्रफल कितना है? उनासी हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर स्क्वायर, जो भारत के कुल क्षेत्रफल का 2.42% है। तो इस पांच सवाल क्या क्या है? तो झारखंड का आकार कैसा है? चतुर्भुजाकार। तो चतुर्भुजाकार है तो इसका चौहदी होगा। तो उत्तर से दक्षिण में की लंबाई कितनी है? तो उत्तर से दक्षिण की लंबाई 380 किलोमीटर, पूरब से पश्चिम चार सौ तिरसठ किलोमीटर। झारखंड का क्षेत्रफल उनासी हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर और झारखंड का क्षेत्रफल उनासी हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर है, जो भारत के कुल क्षेत्रफल का 2.42% है। और झारखंड अपने पांच पड़ोसी राज्यों के साथ सीमा बनाती है, यह भी महत्वपूर्ण है। अगला देखते हैं, झारखंड में स्थापित पतरातू ताप विद्युत संयंत्र किस देश के सहयोग से बना है? तो झारखंड में स्थापित ताप विद्युत संयंत्र की स्थापना सोवियत संघ के सहयोग से बना है। तो सही आंसर हो जाएगा सोवियत संघ। तो अगर ऑप्शन में सोवियत संघ और अगला ऑप्शन रूस भी रहे तो रूस क्लिक नहीं करना है, आपको क्लिक करना है सोवियत संघ पर ही, क्योंकि सोवियत संघ के विघटन के बाद ही रूस का निर्माण हुआ है। तो पतरातू ताप विद्युत संयंत्र बनाने में सोवियत संघ ने सहयोग किया है और सोवियत संघ ने बोकारो स्टील प्लांट बनाने में भी सहयोग किया है। तो ये भी सवाल पूछा जाता है, तो बोकारो स्टील प्लांट बनाने में किस देश ने सहयोग किया है? सोवियत संघ। अगला सवाल देखते हैं, इनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका के लेखक फादर हॉफमैन का संबंध किस मिशन से है? तो सबसे पहले सवाल क्या आता है, तो इनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका के लेखक कौन है? फादर हॉफमैन। तो इनका संबंध किस मिशन से है? तो इसका सही आंसर है रोमन कैथोलिक मिशन। तो फादर हॉफमैन का संबंध रोमन कैथोलिक मिशन से है, जिन्होंने इनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका नामक पुस्तक की रचना की। अगला देखते हैं, बिरसा मृग विहार किस जिले में स्थित है? तो बिरसा मृग विहार जो है खूंटी जिले में स्थित है। और खूंटी एक नया जिला कब बना है? तो खूंटी 2007 में एक नया जिला बना। किस जिले से अलग होके? रांची जिले से अलग हुआ था 2007 में एक नया जिला बना खूंटी। और 2007 में झारखंड का एक अन्य जिला बना था जिसका नाम है रामगढ़। तो 2007 में दो जिले का निर्माण हुआ है, खूंटी और रामगढ़। खूंटी का निर्माण रांची जिले से अलग होके और रामगढ़ का निर्माण हजारीबाग जिले से अलग होके हुआ है। अगला सवाल देखते हैं, रोहिणी गांव किस नदी के किनारे बसा है? तो रोहिणी गांव जो है ऐतिहासिक ऐतिहासिक दृष्टि से अति महत्वपूर्ण गांव है। तो ये किस दृष्टि किस नदी के किनारे बसा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अजय नदी। तो रोहिणी गांव, दो सवाल पूछे जाएंगे। तो रोहिणी गांव किस जिले में स्थित है? तो ये देवघर जिले में है। और रोहिणी गांव फेमस क्यों है? क्योंकि झारखंड क्षेत्र में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है रोहिणी गांव से शुरू ही हुआ है। कहाँ कहाँ से? बारह जून अठारह सौ सत्तावन की को शुरू हुआ है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति झारखंड में रोहिणी गांव से। अगला देखते हैं, झारखंड में किस जनजाति में संयुक्त परिवार को भाईबंद कहा जाता है? तो झारखंड में एक जनजाति है गोंड, जिसमें संयुक्त परिवार को भाईबंद के नाम से जाना जाता है। तो सही आंसर हो जाएगा गोंड। सातवां सवाल देखते हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा प्रमंडल। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा बड़ा प्रमंडल कौन है? उत्तरी छोटा नागपुर। और प्रमंडल से चार से पांच सवाल पूछे जाते हैं, सारे माइंड में रिवाइज कर लीजिए। तो झारखंड में प्रमंडलों की टोटल संख्या कितनी है? पाँच। और नवनिर्मित प्रमंडल कौन है? कोल्हान। तो कोल्हान जो है नवनिर्मित प्रमंडल है। और झारखंड का सबसे छोटा प्रमंडल कौन है? पलामू। तो चारों सवाल एकदम माइंड में सेट कर लीजिए। तो सबसे छोटा प्रमंडल पलामू, सबसे बड़ा प्रमंडल उत्तरी छोटा नागपुर, और प्रमंडलों की संख्या पाँच, और और लेटेस्ट निर्मित प्रमंडल है कोल्हान। आगे देखते हैं, जल पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? तो जल पुरुष के नाम से सिमोन उरांव को जाना जाता है, और जिसे पद्मश्री सम्मान भी मिल चुका है 2016 में। तो जल पुरुष के नाम से सिमोन उरांव जाना जाता है। वे एक सामाजिक कार्यकर्ता तथा एक पर्यावरणविद है। अगला देखते हैं, झारखंड की शिल्पी जनजाति कौन सी है? तो झारखंड की शिल्पी जनजाति जो है माली है। वे किस कला में निपुण है? तो बांस की कला में निपुण है। आगे देखते हैं, झारखंड के एकमात्र जिले की सीमा उत्तर प्रदेश को छूती है। तो उत्तर प्रदेश के साथ सीमा बनाने वाली एकमात्र जिला झारखंड कौन सा है? गढ़वा। तो गढ़वा झारखंड का एकमात्र जिला है जिसकी सीमा उत्तर प्रदेश के साथ लगी हुई है। और झारखंड अपने पांच पड़ोसी राज्यों के, के साथ सीमा बनाती है, ये भी महत्वपूर्ण है। लेकिन झारखंड के दो ऐसे जिले हैं जो किसी राज्य के साथ सीमा नहीं बनाते हैं। कौन कौन? खूंटी और लोहरदगा। सॉरी, खूंटी, एक तो खूंटी है, दूसरा आपको दूसरा आपको बताना है लोहरदगा है या लातेहार। तो झारखंड के दो ऐसे जिले हैं जो किसी राज्य के साथ नहीं लगती है सीमा। तो एक खूंटी है, दूसरी लोहरदगा या लातेहार। ये आपका काम रहा, कंफ्यूजन दूर करके बताइए।
चक्रधरपुर की राजवाड़ी झारखंड के किस जिले में है? तो चक्रधरपुर की राजवाड़ी जो है झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले में है। और पश्चिमी सिंहभूम जिले से दो से तीन सवाल पूछे जाते हैं कौन कौन? तो झारखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? पश्चिमी सिंहभूम। और 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड की में सबसे अधिक लिंगानुपात किस जिले में है? पश्चिमी सिंहभूम। और पश्चिमी सिंहभूम जिले का मुख्यालय क्या है? आपको कमेंट करके बताना है। आगे देखते हैं, लूट खाओ और कूट खाओ की जिंदगी कौन सी जनजाति व्यतीत करते हैं? या कूट हो जाएगा तो लूट खाओ और कूट खाओ की जिंदगी झारखंड की कौन सी जनजाति व्यतीत करती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा खड़िया और बिरहोर। तो खड़िया और बिरहोर की जनजाति लूट खाओ और कूट खाओ की की जिंदगी व्यतीत करते हैं। अगला सवाल देखते हैं, झारखंड के किस जिले में तेतुलिया गर्म जलकुंड है? तो तेतुलिया गर्म जलकुंड झारखंड के किस जिले में है? धनबाद जिले में। और धनबाद से एक अभ्यारण्य का नाम पूछा जाता है, वो कौन सा है? तो तोपचांची अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में है? धनबाद में। और इसी अभ्यारण्य के बीच में एक झील है जिसका नाम है हरी पहाड़ी झील। अगला देखते हैं, झारखंडी झारखंड की एकमात्र नदी जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है, तो बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली झारखंड की एकमात्र स्वतंत्र नदी कौन सी है? स्वर्णरेखा। तो स्वर्णरेखा झारखंड की एकमात्र नदी है जो अपना जल स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिराती है। तो स्वर्णरेखा से एक और सवाल क्या पूछे जाते हैं, तो स्वर्णरेखा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो ये रांची क्षेत्र का, रांची का नगड़ी क्षेत्र उसका उद्गम स्थल है। और स्वर्णरेखा नदी के किनारे बसा एक प्रमुख औद्योगिक शहर कौन सा है? जमशेदपुर। अगला देखते हैं, बिरसा मुंडा आंदोलन का अन्य नाम क्या था? तो बिरसा मुंडा जो है मुंडा आंदोलन है, इस आंदोलन का अन्य नाम क्या है? उलगुलान आंदोलन। तो सही आंसर हो जाएगा उलगुलान आंदोलन। अगला सवाल, देवड़ी मंदिर कहाँ स्थित है? तो देवड़ी मंदिर जो है कहाँ पे स्थित है? काफ़ी फेमस मंदिर है, भारतीय क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी की आस्था इस मंदिर से काफ़ी जुड़ी हुई है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तमाड़ में। तो और बताना है तमाड़ झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो ऐसा भी सवाल पूछा जा सकता है। तो देवड़ी मंदिर जो तमाड़ में है वे झारखंड के किस जिले में है? अगला, झारखंड के किस जिले में सोनपुरा रियासत है? तो सोनपुरा रियासत झारखंड के किस जिले में है? तो पलामू में। और एक कुंडे रियासत है जो कहाँ पे है? तो कुंडे रियासत झारखंड के हजारीबाग जिले में है और सोनपुरा रियासत जो है पलामू में स्थित है। अगला, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय रामगढ़ बटालियन का मुख्यालय कहाँ था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय रामगढ़ बटालियन का मुख्यालय कहाँ था? रांची में।
और एक और इसी से, इसी से सवाल बनता है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद रामगढ़ बटालियन का मुख्यालय रांची से ट्रांसफर करके कहाँ ले गया गया था? भागलपुर। और झारखंड में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? बारह जून अठारह सौ सत्तावन को। कहाँ से? देवघर के रोहिणी गांव से। अगला क्या है, सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध के बाद सिराजुद्दौला को अंग्रेजों ने किस क्षेत्र से पकड़ा था? तो सिराजुद्दौला को अंग्रेजों ने किस क्षेत्र से पकड़ा था? तो उसका सही आंसर है राजमहल क्षेत्र से। और राजमहल झारखंड के किस जिले में है? साहिबगंज जिले में। और प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में। और सत्रह सौ चौंसठ में कौन सा युद्ध हुआ था? बक्सर का युद्ध। अगला देखते हैं, हजारीबाग जेल की जेल से जयप्रकाश कब भागे थे? तो जयप्रकाश नारायण हजारीबाग की जेल से कब भागे थे? नौ नवंबर उन्नीस सौ बयालीस। और हजारीबाग जेल को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? जयप्रकाश नारायण केंद्रीय कारा। तो जेपी केंद्रीय कारा झारखंड के किस जिले में है? हजारीबाग जिले में। आगे देखते हैं, जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान किस जिले में स्थित है? तो जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान जो है झारखंड के बोकारो जिले में स्थित है। तो सही आंसर हो जाएगा बोकारो। जमशेदपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो जमशेदपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व ननी गोपाल मुखर्जी के द्वारा किया गया था। तो सही आंसर हो जाएगा ननी गोपाल मुखर्जी। तेईसवां सवाल देखते हैं, किस वर्ष उड़ीसा को बिहार से अलग करके एक नवीन राज्य बनाया गया? तो कौन से साल उड़ीसा को बिहार से अलग करके एक नया राज्य बनाया गया? उन्नीस सौ छत्तीस में। और बिहार से इसके बाद एक अलग राज्य कौन सा बना? दो हज़ार ईस्वी में झारखंड। तो, तो उड़ीसा और झारखंड का मूल राज्य कौन सा है? बिहार ही। दोनों बिहार से अलग हुए हैं। अगला देखते हैं, किस शासक ने खड़गडीहा राज की स्थापना की? तो खड़गडीहा राज की स्थापना किसने की थी? हंसदेव राज ने। और वर्तमान समय में जो खड़गडीहा जो है किस जिले में पड़ता है? गिरिडीह जिले में। आगे देखते हैं, प्राचीन कब्रगाह के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? तो प्राचीन कब्रगाह के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? लुपुंगड़ी से। तो सही आंसर हो जाएगा लुपुंगड़ी से प्राचीन कब्रगाह के प्रमाण मिले हैं। और कांसे का प्याला कहाँ से मिला है? आपको कमेंट करके बताना है कांसे के प्याले कहाँ से मिले हैं। अगला देखते हैं, झारखंड के राजमहल क्षेत्र पर कंपनी का अधिकार कौन से साल हुआ था? तो कंपनी का अधिकार राजमहल क्षेत्र पर कब हुआ था? सत्रह सौ इकतालीस में। इसके बाद इसी क्षेत्र में मीर जाफर के पुत्र मीरान का मकबरा भी है। हरिहर धाम इनमें से किस जिले के अंदर उपस्थित है? तो हरिहर धाम किस जिले में उपस्थित है? गिरिडीह जिले में। अगला देखते हैं, जयप्रकाश नारायण केंद्र कारा कहाँ पे स्थित है? तो जेपी केंद्र कारा जो है कहाँ पे है? हजारीबाग में स्थित है। तो जेपी केंद्र कारा हजारीबाग में है।
झारखंड गठन के बाद निर्मित प्रथम जिला कौन सा है? तो झारखंड गठन के बाद निर्मित प्रथम जिला जो है लातेहार है। और झारखंड में जिलों की संख्या टोटल कितनी है? चौबीस। और झारखंड निर्माण के वक्त जिलों की संख्या कितनी थी? अठारह। और वर्तमान में चौबीस है। और झारखंड गठन के बाद छः नए जिलों का गठन हुआ, तो इनमें से पहला जिला क्या है? लातेहार। ये महत्वपूर्ण है। अगला, ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है? तो ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है? दो सवाल इसमें है। तो दुधवा पहाड़ी, और दुधवा पहाड़ी है कहाँ पे? दुमका से। तो ब्राह्मणी नदी का उद्गम स्थल दुधवा पहाड़ी दुमका। तो ये थे JHARKHAND GK practice set ग्यारहवां प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण सवाल। अब आने वाले प्रैक्टिस सेट में कुछ अन्य सवाल के साथ मिलते हैं, तब तक पुराना वीडियो देखते रहें।